Hey guys, welcome back to my channel the wheel of fortune seven zero nine tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार, ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। सो गाइस, मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और पिक अ कार्ड रीडिंग लेकर, और ये पिक अ कार्ड रीडिंग का टॉपिक है कि आपके जो पार्टनर हैं वो थ्री डी में आपके बारे में क्या सोचते हैं और फाइव डी में आपके बारे में क्या सोचते हैं। ओके, यानी कि वो जैसे उनके एक्शंस होंगे वो थ्री डी में नज़र आएंगे, ठीक है, और फाइव डी में यानी कि उनकी अंतरात्मा क्या सोचती है आपको लेकर, क्या फील करती है, तो वही आज हम इस रीडिंग में देखेंगे। और ये भी देखेंगे कि क्या सोच है उनकी इस कनेक्शन को लेकर और क्या प्लानिंग है, क्या इंटेंशंस हैं, ठीक है, वो सब कुछ आज हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। सो, आपके सामने मैंने यहाँ पर ये तीन स्टार्स रखे हुए हैं, स्टिकर्स हैं गाइस। <laughs> ओके, ये वाइट है, देख लीजिए, उन लोगों के लिए जो पाइल वन चूज़ करेंगे, ठीक है, वाइट स्टार। ये है ब्लू स्टार पाइल टू के लिए, और ये है ग्रीन स्टार पाइल थ्री के लिए। तो आप आराम से वीडियो को पॉज करो और इनको देखो, तो जो स्टार आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, जो कलर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, वही आपने सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद मैं आपकी रीडिंग शुरू कर दूंगी। एंड गाइस, ये जनरल रीडिंग होती है, तो ध्यान रहे कि सारे ही मैसेजेस आपके साथ में रेजोनेट नहीं हो सकते हैं, कुछ करेंगे कुछ नहीं करेंगे। और कभी कभी ऐसा भी हो जाता है जैसे आपने पाइल वन सेलेक्ट किया लेकिन वो रेजोनेट नहीं किया, तो आप पाइल टू कर सकते हो, पाइल थ्री कर सकते हो। अगर तीनों ही आपके साथ में रेजोनेट नहीं होते हैं तो आप फिर अगला वीडियो देख लेना। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। All the best. Hey guys, तो जिन्होंने ये वाला स्टार चूज़ किया है, वाइट स्टार, तो देख लेते हैं कि आपके पार्टनर की थ्री डी एनर्जी क्या है और फाइव डी एनर्जी क्या है। ओके, आप three D and five D अगर आप नहीं जानते हैं तो प्लीज़ आप गूगल पर सर्च करें, क्योंकि <laughs> उसके बारे में डिटेल में बताने के लिए फिर और टाइम चाहिए, या फिर तो मैं कभी और वीडियो अपलोड कर दूंगी। वैसे यहाँ पर तो अभी मैं थोड़ा कार्ड रीडिंग ही करने वाली हूँ, कुछ और डिटेल में नहीं बताने वाली। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप देख सकते हो गूगल पर और उसके बाद ये वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपके लिए गाइडेंस है आपके एंसेस्टर्स की तरफ से, तो ये कार्ड मैं साइड में रखूँगी, ये लास्ट में देखेंगे हम रीडिंग के बिल्कुल आखिर में। ओके, तो चलो शुरू करते हैं।
ओके, यहाँ पर है seven of swords, the magician and nine of cups. Okay, block किया हुआ है आपके पर्सन ने आपको, राइट, आपके पार्टनर ने। गाइस ये जनरलिस्ट रीडिंग है, जैसे आपसे रेजोनेट करे वैसे ले लेना, ऐसा नहीं है कि सिर्फ फीमेल्स के लिए है या फिर मेल्स के लिए, कोई भी देख सकता है। तो यहाँ पर ब्लॉक तो किया है आपको, एंड आपको कुछ ऐसे शो करते हैं कि काफ़ी खुश हैं अपनी ज़िंदगी में, जो भी उनकी इच्छाएं हैं वो पूरी हो रही हैं, सब कुछ उनको मिल रहा है, एंजॉय कर रहे हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, किसी भी चीज़ की इनको ज़रूरत नहीं, सिंगल हैं और खुश हैं, कुछ इस तरीके से दिखाते रहते होंगे। या फिर कुछ आपको ऐसी भी एनर्जी इनकी तरफ से, एनर्जी नहीं कहूँगी मैं, कहूँगी कि कुछ एक्शंस इनके ऐसे हैं जिससे आपको लगता होगा कि ये फ्लर्ट करते हैं और फ्लर्ट करते हुए खुश हैं, राइट, ऐसा होगा। अपनी सुनने और अपनी करने वाले। और देखते, ओहो इतने सारे कार्ड्स गाइस, यूनिवर्स इतने सारे कार्ड्स नहीं चाहिए मुझे। Okay, king of wands, okay okay okay. तो अगर हम बात करें कि आपके पार्टनर की राशियां क्या होंगी तो हो सकती हैं एयर साइन हो सकता है, ठीक है, आ, जिसमें मुझे लग रहा है लिब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस मुझे यहाँ पर ज़्यादा नहीं दिखाई दे रहा, हो सकता है हो, ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ पर अभी फील नहीं हो रही एनर्जी। एंड अर्थ साइन हो सकते हैं Taurus, Capricorn, Cancer, Pisces, water sign में लियो हो सकते हैं, एरीज हो सकते हैं, ओके, टॉल हो सकते हैं, वीचिश हो सकता है कलर, या फिर फेयर कुछ लोगों के लिए। फिट होंगे, आ, हो सकता है बॉडी बिल्डिंग पसंद हो इनको, ठीक है। कैरियर पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, हर वक्त कैरियर के बारे में सोचते रहते हैं, एम्बिशियस हैं काफ़ी, बहुत एम्बिशियस हैं, काफ़ी सारे ड्रीम्स हैं जो इनको पूरे करने हैं और इनको लगता है कि जब तक इनके पास पैसे नहीं होंगे तब तक ये नहीं कर पाएंगे। सुकून चाहिए इनको, किसी दूसरी कंट्री में जाने का भी सोचते रहते हैं, ट्रैवलिंग बहुत पसंद है, घूमना फिरना बहुत अच्छा लगता है इनको।
हम्म चैरिटी वगैरह बहुत करते होंगे, अगर करते नहीं हैं तो पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे किसी और ने किया तो खुद चले गए साथ देने के लिए, ठीक है, ऐसे कुछ काम करते रहते होंगे। और सभी से प्यार चाहिए इनको, ढेर सारा प्यार, और लोग चाहे कितना भी इनको प्यार करें, इनको हमेशा कमी लगती रहती है, ऐसा नेचर है इनका। काफ़ी इगोइस्टिक हैं, फ्यूचरिस्टिक हैं, फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। जो लोग इनको लगता है कि इनके लिए इन फ्यूचर काम आ सकते हैं, उनको ये कभी नहीं छोड़ते, हमेशा उनको अपने साथ रखते हैं कैसे भी करके, ठीक है। ऐसे एनर्जी है आ रही है इनकी तरफ से। स्टूडेंट हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए तो यहाँ पर, और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि बिजनेसमैन हो सकते हैं, बिजनेसमैन और वुमेन जो भी है। काफ़ी शार्प माइंडेड हैं। ए से नेम शुरू हो सकता है, S P R G I Y N, आप में से किसी का भी नाम शुरू हो सकता है। ओके, दिसंबर में बर्थडे हो सकता है, अक्टूबर में हो सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है जून, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है जुलाई, अगस्त, ये हो सकते हैं फरवरी या जनवरी, ये मंथ्स हो सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्या सोचते हैं थ्री डी में ये आपके लिए, क्या इनके विचार हैं आपको लेकर। Okay, Emperor, Ten of Pentacles, Lovers. Okay guys, तो अगर थ्री डी में मैं कहूँ तो इनके विचार कुछ ऐसे रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको स्टेबल स्टेबल देखते हैं। इनको ये लगता है कि आप मनी मेकिंग में बहुत अच्छे हो, आ, कोई बिजनेस करते हो आप, जॉब भी कर सकते हो, लेकिन I think कोई बिजनेस करते हैं आप, ठीक है, उसमें बहुत अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे से आपको बिजनेस करना आता है और काफ़ी प्रैक्टिकल हैं आप, ठीक है। इमोशनल बहुत कम है, प्रैक्टिकल हैं आप। और अगर बात यहाँ पर बिजनेस की आ जाए तो तो आपका दिमाग बहुत ही तेज़ चलता है। आ, पैसे कैसे कमाने हैं, कैसे खर्च करने हैं, सेविंग्स कैसे करनी है, इन सारी चीज़ों में आप एक्सपर्ट हो। और हाल फिलहाल में इनको लगता है कि सिर्फ आपको यही रहता है कि आपको अर्न कैसे करना है, आपका कैरियर कैसे बनाना है, आपको आगे कैसे बढ़ना है। किसी पार्टनर को आप ढूंढ रहे हैं, पार्टनरशिप में काम कर सकते हैं या फिर किसी को ढूंढ रहे हैं, ठीक है।
ऐसा भी हो सकता है कि आप एक टैरोट रीडर हो या इन सारी चीज़ों में बिलीव करते हो, जैसे twin flame journey, soulmate journey, या फिर आप इस तरीके के स्टेटस वगैरह डालते हो, ठीक है, कि कंपैटिबल पार्टनर कौन होता है, किस तरीके के आ, क्या चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि रिलेशनशिप अच्छा चले, इन सारी चीज़ों में आप बिलीव करते हो। ये सारी चीज़ें वो सोचते हैं आपको लेकर। काफ़ी मैच्योर मानते हैं। एज आपकी कितनी भी हो मैटर नहीं करता, उनकी सोच मैं बता रही हूँ कि सोच क्या है। और उनको ये भी लगता है कि आ, आप काफ़ी मिस्टीरियस हो, ठीक है, आप बाहर से कुछ दिखते हो, अंदर से कुछ और हो, तो ये चीज़ भी उनको लगती है। उनको ये लगता है कि वो पूरी तरीके से आपके बारे में नहीं जानते कि आप क्या हो, सच में आप क्या हो वो नहीं जानते। वर्कहोलिक मानते हैं आपको, work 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 and work, ऐसा वो आपको देखते हैं हाल फिलहाल। थ्री डी में अगर मैं कहूँ तो काफ़ी ज़्यादा एम्बिशियस हैं आप और फैसले काफ़ी अच्छे ढंग से ले लेते हैं। ओके, एंड uh, जो हमारे व्यूअर्स हैं, हो सकता है कैप्रिकॉन हो, ठीक है, एरीज हो सकते हैं, लेकिन कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है। सो yes, हो सकता है आपको वाइट कलर पसंद हो और ये जानते हैं कि आपको वाइट कलर पसंद है, या फिर इनको भी पसंद हो सकता है। कुछ है ज़रूर यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब देख लेते हैं फाइव डी में क्या है उनके विचार आपको लेकर, क्या सोचते हैं वो। उनको ये लगता है कि जो आपका साथ नहीं देते, जो आपको सर्व नहीं करते, आप उनको बिल्कुल अपनी लाइफ से बाहर कर देते हो। भले ही आपको कितना भी हर्ट हो, लेकिन आप मजबूती के साथ निर्णय लेते हो और ऐसे लोगों को बिल्कुल बाहर निकाल देते हो। और आपको डिस्कशन करना अच्छा लगता है। कोई भी अगर समस्या हो जाती है तो आप चाहते हो कि साथ में मिलकर बैठकर उसको डिस्कस किया जाए, इस इस तरीके का मानते हैं वो आपको, ठीक है। इमोशनल तो नहीं देखते हैं गाइज आपको <laughs> बिल्कुल भी। चलिए और देखते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे सुनाई दे रहा है कि मानते हैं कि काफ़ी घमंडी हैं आप, भले ही आप ना हो लेकिन उनको लगता है, ठीक है। ये थ्री डी की बात कर रही हूँ मैं। Let's see five D में क्या है। जजमेंट, soulmate मानते हैं गाइज ये आपको। अगर मैं फाइव डी की बात करूँ तो soulmate मानते हैं और इनको लगता है कि जन्मों जन्मों से आप इनके साथ हो, इनके साथ कनेक्शन है आपका, और कहीं ना कहीं आ, ये स्वीकारने भी लग गए हैं। मुझे ऐसे लगता है कि शायद पहले नहीं स्वीकारते हों, लेकिन अब इनको लग रहा है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स, ये चाहते हैं यूनियन, आपसे मिलना चाहते हैं, कुछ डिस्कस करना चाहते हैं आ, इस कनेक्शन के बारे में। काफ़ी सारी बातें हैं जो ये आपसे कहना चाहते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अभी एक्चुअली डिवाइन टाइमिंग नहीं आई है आपकी, ठीक है ना। रिकन्सिलिएशन चाहते हैं तो रिकन्सिलिएशन का मतलब क्या है? विक्ट्री मैंने कहा था ना, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। रिकन्सिलिएशन चाहते हैं तो सीधी सी बात है कि पहले आप लोग थे एक दूसरे के साथ में, लेकिन फिर सेपरेशन हुआ शायद, इसीलिए यहाँ पर ये कार्ड था, जबकि मैंने कहा था कि ब्लॉक इन्होंने किया है, कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग ज़रूर हुई है। twinflame जर्नी में लगता है आप लोग, या फिर soulmate जर्नी में है। twinflame में मुझे लग रहा है बाय the way, ठीक है ना। तो यहाँ पर इनका जो फाइव डी है वो एनर्जी अगर मैं बताऊँ तो येस, ये वेट कर रहे हैं कि कब वो डिवाइन टाइमिंग आएगी। सॉरी गाइस, कॉल आ गया था तो मुझे वीडियो यहाँ पर रोकना पड़ा। कार्ड्स वैसे ही हैं, आप देख लीजिए, कुछ चेंज नहीं है। ओके गाइस, तो अगर मैं फाइव डी एनर्जी की बात करूँ तो बेशक ये जानते हैं कि आप इनके हो, ये आपके हैं और आपके अलावा इनकी लाइफ में कोई नहीं आ सकता। आ, कहीं ना कहीं एंजल्स ही इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और इनको एक आशा है कि आगे चलकर ये होगा कि विक्ट्री मिलेगी इनको, आप दोनों का यूनियन होगा, रिकंसिलिएशन होगा बेशक। लेकिन हाँ, अगर मैं थ्री डी की बात करूँ तो इनको अभी ये लगता है कि बिल्कुल भी इमोशंस नहीं हैं आप में, और इनको ये भी फील होता है कि पता नहीं आप इनके बारे में क्या सोचते हो। मुझे ऐसे लगता है, आ, मैं कुछ और कार्ड्स निकालती हूँ फिर बताती हूँ आपको। मैं इनके एक्शंस देखना चाहूँगी कि क्या एक्शंस रहते हैं इनके आपके लिए। Okay, the Chariot, the Tower, okay, Eight of Pentacles. तो बेशक ये इन एंड आउट होते रहते होंगे, आई I mean mean, अचानक से इनका आ जाना और फिर अचानक से चले जाना। एक्चुअली ये आते क्यों हैं? ये ये चेक करने के लिए आते हैं कि अभी कंडीशन क्या है, कोई जगह है आ, आपके मन में इनके लिए या फिर नहीं है, ठीक है ना। कनेक्शन पर ये काम करना चाहते हैं लेकिन उसके बाद भी ये टिकना नहीं चाहते। अभी ये कमिटमेंट के लिए सोचते नहीं हैं, लेकिन हाँ ये ये भी नहीं चाहते कि आप कहीं चले जाओ, वो भी है। तो ये बस चेक करने के लिए आते हैं, इस एनर्जी से आते हैं। एकदम से जब आप मूव ऑन करने की सोचते हो ना, तभी इनका मैसेज आ जाता होगा ये चेक करने के लिए कि ये जो बैलेंस बनाकर रखे हुए हैं इनके कैरियर, इनके प्रोफेशनल लाइफ में, इनकी पर्सनल लाइफ में, वो बैलेंस अभी तक बना हुआ है या नहीं। ऐसा तो नहीं कि आप मूव ऑन कर गए, ठीक है। और जैसे इनको पता चला, सपोज इन्होंने आपको मैसेज किया और, और आपने इनको रिप्लाई दे दिया और आप फिर से कहने लगे अरे कहाँ चले गए थे और बहुत मिस कर रहे थे ये वो, तो इनको कंफर्म हो जाता है ओके ठीक है सब ठीक ठाक चल रहा है। तो वैसे ही ये चले जाते हैं और ये एक तरीके से आपके लिए टॉप मोमेंट हो जाता है कि अरे सब कुछ ठीक था, क्या हो गया, अचानक से कहाँ चले गए, ठीक है, क्या हो गया, क्या बात क्या हुई, एकदम से बात ही करना बंद कर दिया, ब्लॉक कर दिया, क्यों कर दिया? तो इस तरीके की एनर्जी रहती होगी, क्योंकि ये अभी अपने कैरियर पर काम कर रहे हैं। ये सिर्फ आपको चेक करने के लिए आते हैं कि let's see क्या हो रहा है। तो कभी कोई पोस्ट डाल दिया, कभी मैसेज कर दिया, तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर होती रहती हैं। तो वही मैं कहती हूँ हमेशा आप लोगों से कि ज़रूरी नहीं होता कि आपको जो दिख रहा है वही सच हो। अब देख लो यहाँ पर, इसीलिए मैंने ये रीडिंग करी थी। काफ़ी सारे लोग मुझसे क्वेश्चंस कर रहे थे कि मैम ऐसा दिखाई तो ऐसा देता है लेकिन फिर आप ऐसे बताते हो, तो मैं इसीलिए बताती हूँ। अब देख लो, खुद ही देख लो ना, राइट। और देख लेते हैं कार्ड्स आपके लिए, एनर्जी ऑरेकल से देख लेती हूँ। Oh God, I think guys आप लोगों का कम्युनिकेशन होने वाला है। मैं आपकी रीडिंग कर रही हूँ, बार बार कॉल्स आ रहे हैं, ऐसे नहीं होता हमेशा। <laughs> तो I think communication हो सकता है आप लोगों का। यूनिवर्स कुछ तो बताना चाह रही है। चलिए देखते हैं क्या है energy oracle cards. Community, magician and the mirror. Okay, तो गाइज ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं और बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑलराइट, ये चाहते हैं कि इनको सब कुछ मिले, आपको भी चाहते हैं और जो भी इनके ड्रीम्स हैं ये चाहते हैं वो सारे ही इनके पूरे हों। फाइव डी में इनकी एनर्जी ये है आपको लेकर, बैलेंस बनाना चाहते हैं, यूनियन चाहते हैं बेशक, लेकिन अपने तरीके से। और ये जानते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, इनकी अंतरात्मा कहती है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन वही है कि डिवाइन टाइमिंग भी होती है ना, जब इनकी एनर्जी बैलेंस हो जाएगी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। थ्री डी की अगर मैं बात करूं तो ये आपको लेकर ऐसे सोचते हैं जैसे आप अपनी लाइफ में बहुत खुश हो, आपको कोई खास ज़रूरत नहीं है लोगों की। ऑलराइट, आपका अपना बिजनेस है, कैरियर है, आप अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीते हो, आपको जर, आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आपकी लाइफ में कोई और हो। कोई और से मेरा मतलब है अगर आप मेल हो तो आपके लिए किसी फीमेल की ज़रूरत है, फीमेल हो तो मेल की ज़रूरत है, नहीं। इनको लगता है आप अपने में खुश हो, ठीक है ना, ये एनर्जी है यहाँ पर। तो देख लेते हैं आपके लिए गाइडेंस क्या है, जो कि मैंने सबसे पहले निकाला हुआ था।
Okay, hold the space. तो गाइज यहाँ पर जो आपके एंसेस्टर्स हैं, जो आपके पूर्वज हैं, वो आपको बताना चाहते हैं कि कोई भी फैसला जल्दबाजी से ना करें। अब ये क्यों यहाँ पर आया है, क्योंकि मैंने कहा था, देखिए ये कार्ड्स मैंने आपके सामने ही निकाले हैं, ठीक है ना। यहाँ पर एनर्जी ऐसी आ रही थी कि ये आपको चेक करते रहते हैं, इनका आना जाना ये होता रहता है। अगर इनका मैसेज आता है, कोई भी एक्शन ये लेते हैं, तो तुरंत इनको रिप्लाई करना या ऐसे शो करना कि जैसे आप वेट ही इनका कर रहे थे, ये करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलराइट, क्योंकि जैसे ही इनको पता चलेगा कि हाँ चीज़ें वैसी ही हैं जैसे मैंने छोड़ी हुई थी, तो ये फिर से निकल जाएंगे वापस अपने रास्ते पर और शांति से अपना काम करने लग जाएंगे। इनको ये फील नहीं करवाना है कि इनके एक्शन से आपको रिएक्शंस होते हैं। ऑलराइट, सोचो समझो, उसके बाद जो करना है वो करो, क्योंकि एंजल्स आपके साथ हैं, आपके एंसेस्टर्स आपके साथ हैं और वो बताना चाहते हैं कि जो चीज़ें जैसी होनी चाहिए थी वैसी ही हो रही हैं, तो आप घबराएं नहीं। ये अगर आपका है तो आपको ही मिलेगा, कहीं नहीं जाने वाला। उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि जल्दी से रिप्लाई कर दिया, जल्दी से आप उनको हाँ जी हाँ जी करने लग गए, उससे ये रुक जाएंगे। नहीं, वो नहीं रुकेंगे, क्योंकि उनको वही करना है जो वो करना चाहते हैं। ये बहुत ही ज़िद्दी हैं, इनको सब कुछ करना है लेकिन अपने हिसाब से करना है। और ये जानते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, इनको पता है कि ये क्या कर रहे हैं, उसके बाद भी ये कर रहे हैं, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप इनको इनकी कमियों के साथ एक्सेप्ट करें। आप अनकंडीशनल लव करते हो और वो इसका फ़ायदा उठाते हैं, ठीक है ना। तो वही मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ कि जिस एनर्जी में आप अभी हैं, जैसे कि आपको थ्री डी में देखते हैं कि आपको किसी की ज़रूरत नहीं, आप अबंडेंट हो, ओके, सेल्फ मेड हो और कॉन्फिडेंट हो, और आप आपको पता है कि सेल्फ लव क्या होता है, आप जान आप खुद को प्यार करते हो, ठीक है। ये चीज़ ये देखते हैं और इसी वजह से ये वापस आकर चेक करते हैं कि कितने पानी में हो आप। तो जब ये चेक करने आते हैं ना, तो अगर आप इनको जल्दी से रिप्लाई कर देते हो कि अरे अरे आ गया आ गया आ गया, अरे मैनिफेस्टेशन काम कर गई <laughs> तो इनको लगता है कि हाँ ठीक है, रिलैक्स, कहीं नहीं गई है या कहीं नहीं गया ये, आराम से चलो, अपने रास्ते पर चलो, अपना उद्देश्य पूरा करो, फिर आएंगे वापस, चेक करेंगे, देखेंगे क्या होता है, ठीक है ना। तो यही करना है आपने, जल्दबाजी में कुछ नहीं करना है, शांति से सोचो समझो और उसके बाद जवाब दो। एंड देखो चीज़ें कंट्रोल में नहीं आती तो बताना मुझे। <laughs> ओके, सो ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने ये वाला स्टार चूज़ किया था। I hope आपसे रेजोनेट करी हो, पसंद आई हो आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो प्लीज़ मुझे बताएं, सब्सक्राइब करें मेरा ये channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.
हे गाइस, तो जिन्होंने ये वाला स्टार चूज़ किया है ब्लू, तो देख लेते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो थ्री डी में उनके थॉट्स क्या हैं आपको लेकर और फाइव डी में क्या है, ठीक है। और ये आपके लिए गाइडेंस है आपके एंसेस्टर्स की तरफ से, तो ये हम लास्ट में देखेंगे, मैंने भी नहीं देखा गाइस। <laughs> ओके, देखूंगी कि क्या कार्ड है यहाँ पर, क्या आपको गाइडेंस मिल रहा है। चलिए देखते हैं। क्वीन ऑफ कप्स यहाँ पर है आपके लिए, और देखते हैं, पहले तो मैं थोड़ा बताऊंगी आपको आपके पार्टनर के बारे में। Okay, king of pentacles, queen of cups and king of pentacles. Okay, five of cups, okay, eight of wands, the world. Long distance relationship है ये, जो लोग ये रीडिंग देख रहे हैं। अब चाहे आप लोग मिले हो या ना मिले हो, लेकिन हाँ दूरी तो है यहाँ पर, फिजिकल डिस्टेंस कह लो या फिर इमोशनल, लेकिन दूरी तो है बेशक। आ, एक कार्ड मैं और निकालूंगी, फोर ऑफ कप्स और यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स। तो आप दोनों ही उदास हैं, परेशान हैं। ओके, यहाँ पर सॉरी गाइस, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ राशियों की तो आपके पार्टनर हो सकते हैं कैंसर, पाइसिस हो सकते हैं। कैंसर मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है, इसीलिए मैंने पहले ही बोला कैंसर लग रहा है, कैप्रिकॉन लग रहा है। बहुत पैसे चाहिए इनको, तो ये कभी संतुष्ट ही नहीं होते अपनी लाइफ से, ऐसे एनर्जी आ रही है मुझे, नहीं कहते ग्रीडी, तो उस तरीके की एनर्जी मुझे आ रही है। ऐसे लगता है जैसे ये कभी खुद से खुश ही नहीं होते, इनको चाहे कुछ भी मिलता रहे ये हमेशा उदास ही रहेंगे। या फिर इनके साथ ऐसा होता है कि ईश्वर इनको देता तो है कुछ ना कुछ, लेकिन वो इनकी पसंद का नहीं होता। जो इनको मिलता है वो इनकी पसंद का नहीं होता, और जो ये चाहते हैं वो इनको मिलता नहीं है, और मिलता है तो खो जाता है। कुछ ऐसा होता है इनके साथ, ठीक है ना।
मे बी ऐसा हो कि इनके पास्ट में कोई रहा हो इनकी लाइफ में और वो चला गया, उसकी वजह से ये उदास हैं, और आप इनके पास हो तो वो ये देखते नहीं। जैसे आप ये कप ऑफ लव इनको ऑफर कर रहे हैं लेकिन ये नहीं देख रहे, ठीक है। ये देखो यहाँ पर तीन कप हैं जिनको ये देख रहे हैं और फिर ये कप गिर भी गए, ठीक है ना। और आप जो कप इनको दे दे रहे हो और जो भी आपने इनके लिए किया है वो इनको दिखाई नहीं देता, ऐसे एनर्जी में है। मतलब आ, दिमाग खराब है, मैं तो ये कहूँगी। <laughs> ठीक है ना, बुद्धि भ्रष्ट। लेकिन प्यार बहुत चाहिए, बहुत ही ज़्यादा प्यार चाहिए। कोई इनकी केयर करे, इनको सहलाता रहे, बस यही है। घूमने फिरने का बहुत शौक है इनको। हो सकता है थोड़ी फ्लर्टी हैं ये, मुझे लग रहा है। सभी लोगों के लिए तो नहीं कहूँगी, हालांकि यहाँ पर ऐसा आप कहोगे कि ऐसा तो कोई कार्ड नहीं है, लेकिन भाई मुझे एनर्जी आ रही है, है तो ये ज़रूर। हम्म और देखते हैं, चलो। Okay okay, seven of swords, okay, eight of swords. हो सकता है जो हमारे व्यूअर्स हैं उनका उनकी शादी हुई, मैरिड हो सकते हैं या फिर हो सकता है डाइवोर्स हो गया हो, ठीक है। लग रहा है मुझे कुछ ऐसा हो सकता है। मेडिकल फील्ड से हूँ हमारे जो व्यूअर्स हैं वो मेडिकल फील्ड से हो सकते हैं या फिर ये हो सकते हैं। थ्री डी में अगर मैं बात करूँ तो do you know कि क्या इनको फील होता है? इनको ऐसा फील होता है कि आप बहुत झूठ बोलते हैं। <laughs> मुझे नहीं पता कि क्यों ऐसा सोचते हैं, लेकिन इनको लगता है कि आप बहुत झूठ बोलते हैं और आपको ड्रामे करने बड़े अच्छे से आते हैं। जैसे अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा ना तो आप ड्रामे करोगे, या फिर कोई काम आपने नहीं करना है तो आप ड्रामे करोगे, इनको ये लगता है। हो सकता है आप इनको बहुत प्यार करते हो, इनका बहुत ख्याल रखते हो, जो भी है वो वो सब कुछ ठीक है, लेकिन ये चीज़ थ्री डी की मैं बता रही हूँ कि इनको ऐसे लगता है कि आप ऐसे हो और आप बहुत ही कंफ्यूज्ड हो, इनको ये भी लगता है, ठीक है। रियलिटी को देखना या उसको एक्सेप्ट करना आपके वश में नहीं है। जो सच्चाई है ना उसको आप देख नहीं पाते, देखते हैं तो एक्सेप्ट नहीं कर पाते।
मे बी आप हमेशा कुछ इस तरीके की इनसे बातें करते रहते हो, जब बातें करते थे कि like you know dark energies होती हैं, डेविल uh, होते हैं, you know ये जैसे नज़र लग जाना, ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करते रहते हो आप। तो इनको ऐसे लगता है कि इन सारी चीज़ों में, इन भ्रम में आप पड़े रहते हैं। इनको ऐसे ऐसे फील होता है ये जो चीज़ें हैं इनमें आप पड़े रहते हो, इन पर बिलीव करते हो जो कि बिलीव करने लायक नहीं है, ठीक है ना। इस तरीके से आपको ये देखते हैं। मैं कुछ कार्ड्स और भी निकालूंगी। ऐसा भी हो सकता है कि जैसे कभी आपका कुछ आपकी कुछ कहा सुनी हो गई तो आप बार बार इनको ब्लॉक करते हो, ब्लॉक किया अनब्लॉक किया, ब्लॉक किया अनब्लॉक किया, रिश्ता ख़त्म हो गया, अब कुछ नहीं बचा, बस अब बात नहीं करेंगे, और फिर बात करने लग गए। तो थोड़ा सा ना आपको ये थोड़ा हल्का सा आ, लेते हैं कि जैसे आपकी बात का कोई मतलब नहीं है, आपने कुछ कहा और फिर कुछ ही पलों में आप बदल जाओगे, ठीक है। इस तरीके की एनर्जी आ रही है मुझे। लग, मैं जानती हूँ आपको बुरा लगेगा ये सब सुन के, लेकिन मैं आपको वही बता रही हूँ जो कि ये कार्ड्स बता रहे हैं, <laughs> जो कि यूनिवर्स बोल रही है कि ये आपके बारे में सोचते हैं। कहें ना कहें वो अलग बात है, लेकिन मैं बता रही हूँ क्यों। देखिए मैं इसलिए सच बोलती हूँ कि अगर कोई भी ऐसी चीज़ है तो आप उसमें सुधार कर सकते हो, राइट। अगर मैं आपको सब कुछ अच्छा ही बता दूंगी, सपोज़ मुझे अच्छा नहीं दिख रहा फिर भी मैं अच्छा बोल रही हूँ क्योंकि आपको अच्छा लगे, तो ये तो गलत हो जाएगा ना। मैं तो आपको गाइड कर रही हूँ, अगर मैं झूठ बोलूँगी तो फिर आपके आपकी लाइफ का क्या होगा, है ना। ईश्वर तो मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। तो मुझे पता है ये बुरा लग सकता है आपको और हो सकता है आपको गुस्सा भी आ जाए <laughs> लेकिन मेरा काम है सच बोलना, तो मैं बोलूँगी। ओके ओके तो हो सकता है मैंने जैसे कि कहा कि आप हो सकता है मेडिकल फील्ड से हो, ऑलराइट, और आपको वो जो आपका काम है आपको ना अच्छा लगता हो, आप डेंटिस्ट हो सकते हैं या फिर कोई भी मेडिकल, कई सारे होते हैं ना आप, आप लोगों के, तो कोई डेंटिस्ट होता है, कोई कुछ होता है। वैसे डेंटिस्ट मैंने क्यों बोला वो भी मैं बता देती हूँ, क्योंकि ये कार्ड अगर हम देखते हैं तो उसी के लिए आता है ज़्यादातर। वैसे मेडिकल फील्ड भी बताते हैं, नर्स हो सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर इनको ये लगता है कि आपको आपकी जॉब पसंद नहीं है और आप उसको ख़त्म करना चाहते हैं, जबकि आपकी जॉब अच्छी है। इनको ये लगता है कि आपकी जॉब अच्छी है, हो सकता है गवर्नमेंट जॉब हो आपकी, तो इनको लगता है काम आपका अच्छा है लेकिन आप फिर भी उसको पसंद नहीं करते और उस, उसको हैंडल नहीं कर पाते, आप हैंडल करना नहीं आता आपको, काफ़ी दिल से काफ़ी कमज़ोर हैं आप, इनको ये लगता है, ठीक है। थ्री डी में अगर मैं बात करूँ तो आ, हो सकता है कभी आपने अगर इनके साथ में शादी की बात करी हो तो मे बी आपने कहा हो कि आपको बच्चे पसंद नहीं क्योंकि आपको हैंडल करने नहीं आते, वो चीज़ भी इनको लगता है, ठीक है ना, कि आप हैंडल नहीं कर सकते। आप एक फैमिली बनाना या उसको आगे बढ़ाना आ, ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है, आप दर्द नहीं सह सकते, इनको ऐसे लगता है। या आपको वो नहीं समझ आता कि किस तरीके से इन सारी चीज़ों को देखा जाए, ठीक है। ये यहाँ पर इनको लगता है। थ्री डी मैं बता रही हूँ ये क्या सोचते हैं आपके लिए। चलिए कुछ और देखते हैं, फाइव डी में क्या है, क्या सोचते हैं, let's see. वैसे आप इनको नर्चर बहुत करते हो, बहुत जैसे बच्चों की तरह इनको ट्रीट करते हो, आ, वो चीज़ भी इनको बहुत पसंद है, लेकिन ये सारी चीज़ें हैं, सोचते हैं वो। Okay okay, King of Swords, okay, reverse, Six of Wands reverse आया। ओके ओके, तो फाइव डी की अगर मैं बात करूं तो अट्रैक्शन तो काफ़ी इनको फील होता है आपके प्रति, एक खिंचाव सा महसूस होता है। ये आते जाते रहते होंगे आपकी लाइफ में, और उसका कारण ये है कि इनको अट्रैक्शन बहुत ही ज़्यादा है, मतलब ये आपसे अलग नहीं रह सकते। ऐसा हो सकता है कि आप कभी फिजिकल हुए हों, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। Let's see, the devil, मैंने कहा था ना, हो सकता है कि कभी आप फिजिकल हुए हों और अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, जो कि मैं कहूँगी, ठीक है। इमोशनल है ये आपके लिए, लेकिन फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है। अब अगर मैं बात करूँ फाइव डी की, तो फाइव डी में कुछ ऐसा है कि इनको अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं है अभी तक, ठीक है, इनको अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं है आपको लेकर, और इनको ये लगता है कि ये कनेक्शन शायद आगे ना बढ़ पाए, क्योंकि उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है कि इनको लगता है कि आप अपनी लाइफ में बैलेंस नहीं बना पाते हो, ठीक है ना। एक जो बैलेंस बनाने की ज़रूरत होती है ना, वो आपको बनाना नहीं आता।
इनको लगता है कि आप अंडरस्टैंडिंग कम हो, ठीक है, पैशनेट हो, मतलब कनेक्शन को लेकर, आपके कनेक्शन को लेकर, आप दोनों के कनेक्शन को लेकर पैशनेट हो आप, लेकिन वो जो एक बैलेंस बनाना होता है, एक अंडरस्टैंडिंग होती है ना, वो नहीं है, वो इनको नज़र नहीं आती। थोड़ा प्लेफुल एनर्जी में रहते हो, थोड़ा इनको लगता है कि मैच्योर नहीं हो उतने ज़्यादा, ठीक है ना। और ये थोड़ा डरते भी हैं आपसे, बराबरी नहीं लगती इनको, ठीक है। एनर्जी जो है वो ऐसी है फाइव डी में अगर मैं बात करूँ इनके थॉट्स की तो इन, इनको बराबरी नहीं लगती। ऐसा होता है कि मैंने कहा भी कि हो सकता है जो हमारे व्यूअर्स हैं और उनके जो पार्टनर हैं उनकी राशियाँ कुछ ऐसी हों, जैसे आप फायर साइन हैं, ये वाटर साइन है, ठीक है ना, तो वो एक बैलेंस नहीं बैठ पाता सही वक्त पर। ऑलराइट, सो कनेक्शन आप दोनों का ऐसा है कि अट्रैक्शन बहुत है, लेकिन खुश दोनों में से कोई नहीं है। दोनों ही ये सोचते होंगे, जैसे इनको तो लगता है, इनको तो आपको देखकर ऐसा ही लगता है कि आपकी तरफ अट्रैक्शन बहुत है, आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, और इन, इनको लगता है कि आप बहुत ही अट्रैक्टिव हो, बहुत ही ब्यूटीफुल हो, सब कुछ है, लेकिन फिर भी अंदर से एक पता नहीं कौन, इनको ऐसा लगता है पता नहीं कौन मुझे रोकता है, तो ये खुद को पीछे फिर ले जाते हैं, फिर आते हैं, फिर ले जाते हैं, कुछ ऐसा होता है इनके साथ में, ठीक है। तो फाइव डी में इनको खुद समझ नहीं आता कि ये क्या करें, आना चाहते हैं लेकिन फिर नहीं आना चाहते, ठीक है। ये एनर्जी रहती है आपको सोचकर, और इसीलिए हो सकता है जब आप इनको ब्लॉक करते हो, शुरू शुरू में जब आपने इनको ब्लॉक किया हो उस वक्त इन्होंने बहुत जल्दी जल्दी से आपको कॉल किया हो और फिर आपसे आपको मनाया हो कि अरे क्यों नाराज़ हो गए, ये वो, इस तरीके से बातें करी हो, लेकिन अब शायद ये वो ना करते हो, क्योंकि मैंने कहा ना कि इनको लगता है कि ये सारे ड्रामे हैं। अगर आप इनको ब्लॉक करोगे भी ना तो अनब्लॉक कर दोगे। अगर आप इतना लंबा सा नोट लिखकर इनको भेजोगे ना कि अरे अब रिश्ता ख़त्म करते हैं, कुछ नहीं रहा ये वो, तो ये जानते हैं आप खुद ही आ जाओगे, आप बात के पक्के नहीं हो, इनको ये लगता है, ये फील होता है कहीं ना कहीं, ठीक है। सो फाइव डी में अगर मैं बात करूँ, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो जो डीप लव होता है वो अभी तक यहाँ पर मैं फील नहीं कर पा रही इनकी तरफ से। ज़रूरत है आप लोगों को इनर वर्क करने की, ठीक है, क्योंकि कुछ अधूरा है, वो क्या अधूरा है वो इनको समझ नहीं आता आपको देखकर। अधूरापन सा महसूस होता है, लेकिन क्या अधूरापन है वो समझ नहीं आता। सब कुछ ठीक है, आप इनकी केयर भी कर रहे हो, सब कुछ है, कहीं ना कहीं आ, मुझे ऐसे लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो ऐसा सिमिलर होगा आप दोनों में। हो सकता है जैसे आप दोनों का रंग, आप दोनों के बालों का कलर, ठीक है, आ, या फिर हो सकता है कोई भी कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको लगता हो कि सिमिलर है। स्माइल एक जैसी हो सकती है या फेस कट एक जैसा हो सकता है, कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। तो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें, या फिर नाम मिलते हो, जैसे हो सकता है इनका नाम टी से शुरू होता हो, आपका भी होता हो, आर से शुरू होता हो, एम से शुरू होता हो, आप दोनों का ही, जेड से, क्यू से, आई से, एन से, ओके, कुछ लोगों के लिए एफ हो सकता है। हाइट आप दोनों की हो सकती है सेम हो, कुछ ना कुछ ज़रूर होगा यहाँ पर। तो सिमिलैरिटीज़ काफ़ी हैं, लेकिन फिर भी अट्रैक्शन है, लेकिन वो अजीब सा आप लोगों के बीच में ऐसा बना रहता है। ये जो है ना, आपको ऐसे देखते हैं कि हाँ अच्छा तो है, अच्छा तो लग रहा है, लेकिन क्यों मेरा मन नहीं कर रहा आगे बढ़ने का। ऐसा भी हो सकता है कि आपके काफ़ी सारे कनेक्शंस रहे हों, पहले अफेयर रहे हों आपके, वो सारी चीज़ें भी घूमती रहती हैं इनके दिमाग में, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। नाइट ऑफ पेंटिकल्स है आपके लिए। एनर्जी ऑरेकल कार्ड्स देख लेती हूँ। देखिए गाइस, मैं ये नहीं कह रही कि आप ऐसे हो, लेकिन मैंने बताया कि इनके विचार कैसे चलते हैं। तो अगर ये गलत फहमियाँ हैं तो आप ये गलत फहमियों को दूर कर सकते हो, ठीक है ना। इसलिए मैंने आपको बताया, क्योंकि भाई जानना ज़रूरी है। जब तक बीमारी का पता नहीं लगेगा इलाज कैसे करोगे, है ना। अगर यहाँ पर डॉक्टर्स हैं तो मैं उनको बोलूँगी। <laughs> Okay, very nice card, yin and yang. देखिए वही आ गया, कहा था ना मैंने कि थ्री डी में तो ऐसे देखते हैं, मैंने कहा था ना कि प्यार है, सब कुछ है, सब कुछ इनको मिल रहा है आपसे, लेकिन फाइव डी में ऐसा है। <laughs> दोनों बहुत काफ़ी सिमिलर है, लेकिन फिर कुछ चीज़ों में समझ में नहीं आता कि क्या वो चीज़ है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है कि दूर जा रहे हैं। पास आने का मन कर रहा है, जानते हैं एक दूसरे को कंप्लीट करेंगे क्योंकि एक जैसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन कुछ तो ऐसा है जिसकी वजह से ये लगता है कि नहीं हो सकता, आगे कुछ नहीं हो सकता, आगे फ्यूचर नहीं है, ठीक है ना। twinflame जर्नी में हैं आप लोग और ये सब कुछ होगा। तो जब तक आप लोग इनर वर्क नहीं करते, अपनी कमियों को दूर नहीं करते, तब तक तो ये यूनियन नहीं हो सकता, ठीक है ना। सिर्फ पैशन होने से कुछ नहीं होता, आपको काफ़ी कुछ सुधार करने होते हैं अपने अंदर।
यही है भाई। देखते हैं आपके एंसेस्टर्स की तरफ से क्या मैसेज है आपके लिए, क्या वो कहना चाहते हैं। Trust in higher forces, okay, तो ये दिक्कत है आपके साथ। ओके, तो आप लोग I think inner work तो कर रहे थे, आपको पता भी होगा आप twinflame जर्नी में हो, बेशक आपको पता होगा। यहाँ पर इश्यूज ये हो रहे हैं कि आपका विश्वास जो है डगमगा रहा है यूनिवर्स से या जिनको भी आप प्रे करते हो उनकी तरफ से। आपके अंदर शक्तियाँ हैं, एनर्जी है आपके अंदर, आप कुछ भी कर सकते हो और हुआ भी है। हो सकता है आपकी मैनिफेस्टेशन ही इनको आपके पास लेकर आई हो, लेकिन अभी ऐसा हो गया है कि आपको भरोसा नहीं होता उन सारी चीज़ों पर और यहीं पर गलती हो रही है। कर सकते हैं आप, लेकिन कमज़ोर पड़ जाते हैं, ये गलत है। तो आपके जो एंसेस्टर्स हैं वो यही कह रहे हैं कि भाई ट्रस्ट करें, आपके जो एंजल्स हैं, आप जिनको भी मानते हो भाई वो आपकी हेल्प करेंगे, लेकिन वक्त लग जाता है, ठीक है ना। तो भाई ये था मैसेज उनकी तरफ से आपके लिए। तो ये थी आपकी रीडिंग, I hope आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करना ना भूलें ये video. Thank you so much for watching the video, take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो जिन्होंने ये वाला स्टार चूज़ किया है ग्रीन स्टार, तो देख लेते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनके three D thoughts and five D thoughts आपको लेकर क्या है, ठीक है। ये एंसेस्टर्स की तरफ से मैसेज है, गाइडेंस है आपके लिए। ये लास्ट में देखेंगे हम, पहले पूरा रीडिंग हो जाएगा ना, उसके बाद देखेंगे क्या आपके पूर्वज जो हैं वो आपसे क्या कहना चाहते हैं इस दौरान। Let's see. And guys, मैं राशियों को लेकर वीडियो डाल रही हूँ नवंबर के लिए, तो वो सभी की राशियों के लिए मैं डालूंगी, तो आप लोग परेशान ना होना। ओके, कमेंट्स आते हैं मैम हमारी भी कर दो, हमारी भी कर दो, सभी की करूँगी मैं। Okay, page of pentacles, wheel of fortune, okay, five of swords, uh, knight of pentacles, page of pentacles and knight of pentacles. Okay, okay, <laughs> nine of cups, Eight of pentacles. Okay, तो आपके जो पार्टनर हैं हो सकते हैं अर्थ साइन बहुत ज़्यादा यहाँ पर आ रहा है, वाटर साइन हो सकते हैं, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो। पाइसिस और कैंसर मुझे ज़्यादा लग रहा है। अर्थ साइन में कैप्रिकॉर्न, टॉरस बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है। एंड uh, यहाँ पर आप हो सकते हो वर्गो भी हो सकते हो। एंड एयर साइन में मुझे लग रहा है कि आप हो सकते हैं एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है गाइस। ओके, एंड यहाँ पर मुझे फायर साइन भी दिख रहा है, हालांकि कार्ड नहीं है लेकिन एनर्जी मिल रही है। लियो या एरीज हो सकते हैं, सैजिटेरियस, कोई भी हो सकता है, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं कार्ड्स क्या है यहाँ पर। नाम आप लोगों के शुरू हो सकते हैं S B N T H I O D, D बताया मैंने, जेड आर, बार बार आर आ रहा है मुझे, आर आर एन, बस इतने ही आ रहे हैं। चलिए और देखते हैं, नहीं ले रही गाइस मैं। Okay, four of cups, <laughs> three of swords, seven of pentacles. Okay guys, तो यहाँ पर अगर मैं बताऊँ कि थ्री डी में क्या सोचते हैं आपके पार्टनर की थॉट्स क्या हैं आपको लेकर, तो उनको लगता है ज़िद्दी हैं आप, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी हैं और बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हैं, ठीक है। और बहुत जल्दी आप हर्ट हो जाते हो, जैसे बच्चों के जैसा दिल है आपका, ये मानते हैं, बच्चों के जैसा ही मानते हैं। मैं अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा। जैसे बच्चे होते हैं ना, ज़िद्दी से, मासूम से, बहुत ही जल्दी हर्ट हो जाना और ज़िद करना, तो वो सारी चीज़ें इनको लगता है थ्री डी में आपको देखते हैं। और अपनी चीज़ों को संभाल कर रखना, उनको प्रोटेक्ट करना, बड़े प्यार से संजो कर रखना, ये आपको बड़ा अच्छा लगता है। ऑलराइट, और इनको लगता है कि आप बहुत एम्बिशियस हो, आपके पास चाहे कितना भी हो आप कभी रुकते नहीं, कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, क्रिएटिव हैं आप, ठीक है। कितना भी आप कर लो, जैसे सपोज़ अगर आप बिज़नेस करते हो, एक कोई भी आपने काम शुरू किया तो ऐसा नहीं कि उसी पर ध्यान लगा लिया फिर आप दूसरा कुछ बिज़नेस करोगे, कुछ ना कुछ सीखते रहते हो। जैसे लॉकडाउन का टाइम है तो हो सकता है आपने आप अपने स्टेटस पर कई ऐसी चीज़ें डालते हो, जैसे कभी कुछ आपने बना दिया, कभी कुछ खाने में बना दिया, कभी कुछ भी क्रिएटिव कर दिया, ठीक है। तो वो सब कुछ ये देखते रहते हैं और इनको ऐसे लगता है कि ये इसको पाना कितना मुश्किल है और इसको संभाल कर रखना कितना मुश्किल है, ठीक है। बहुत मासूम सा आपको देखते हैं, एडोरेबल हो, जो कि मुझे सुनाई पड़ रहा है। आपको सुंदर चीज़ों से बहुत प्यार है और आप बहुत सुंदर लगते हो इनको, ये भी मैं बता दूं। लक आपके साथ रहता है, इनका मानना ये है। हालांकि मेहनत भी आप बहुत करते हो लेकिन लक भी आपका साथ देता है। और आप ऐसे हो कि धैर्य आप में बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा धैर्य है। आप सालों साल वेट कर सकते हो आपको जो चाहिए उसको पाने के लिए। और बड़ी ही मेहनत से खुद से ही आपने देखिए कप्स इकट्ठे करके रखे हैं और आप बड़े ही बड़ा ही प्राउड फील करते हो कि हाँ मैंने ये कर लिया। <laughs> ठीक है, देखो ये बंदा कैसे बैठा हुआ है और यहाँ पर कप्स हैं। तो जैसे इसी बंदे ने ये सारे कप्स इकट्ठे किए हुए हैं इतने सालों में और इसको बड़ा ही गर्व सा महसूस होता है, हाँ मैंने I did it. <laughs> तो वो वाली चीज़ है यहाँ पर आपके लिए। तो थ्री डी में ऐसे देखते हैं आपको, काफ़ी अच्छे कार्ड्स हैं, कॉम्पिटिटिव हैं, कंपटीशन करने में हमेशा आगे रहते हैं, जीत कर ही दम लेते हैं, ठीक है, ऐसा देखते हैं आपको। फाइव डी में देख लेते हैं क्या सोचते हैं आपको लेकर। ये वर्कोहॉलिक है, काम बहुत करते हैं आप, ये भी है, जो भी करते हो आप। कुतुब मीनार देखा मैंने, हो सकता है आप आप में से कोई दिल्ली का हो। ब्लू कलर हो सकता है आपको पसंद हो या आपके पार्टनर को पसंद हो, या ब्लैक या फिर वाइट, रेड कलर, ठीक है। स्ट्रेंथ, ओके। फाइव डी में अगर मैं बात करूं तो इनको लगता है कि आपके अलावा इनको कोई नहीं संभाल सकता। जितने स्टेबल आप हो, देखिए हमारे जो व्यूअर्स हैं ना बड़े ही टैलेंटेड हैं, सच में बहुत टैलेंटेड हैं। घर भी संभाल सकते हैं, बाहर का भी देख सकते हैं। जब बात केयर करने की हो तो माँ के जैसे केयर करने लगते हो, पिता के जैसे केयर करने लगते हो, और जब स्ट्रिक्ट होना है तो वहाँ पर स्ट्रिक्ट भी हो जाते हो, ठीक है। सिर्फ खुद के बारे में नहीं सोचते, सभी के बारे में सोचते हो। हीलर हो, प्रोवाइडर हो, कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, पैशनेट हो कुछ भी करने के लिए।
जो भी आप अपने हाथों में लेते हो ना, पूरी तरीके से अपनी पूरी ताकत लगा देते हो उसमें। फिर आपको ध्यान में नहीं रहता कि दिन है कि रात है कि क्या है। और वो ये जानते हैं, वो ये समझते हैं, वो समझते हैं कि ये एक परफेक्ट पार्टनर है और ये मेरी है या ये मेरा है, ठीक है ना। ये फील करते हैं आपके लिए। किंग, अगर आप मेल हैं तो किंग की तरह और फीमेल हैं तो क्वीन की तरह, क्वीन ऑफ पेनिकल्स की तरह आपको देखते हैं ये, ठीक है ना। क्वीन ऑफ पेनिकल्स यानी कि जिसको सब कुछ आता है, जो सब कुछ कर सकती है, बहुत क्रिएटिव होती है, घर संभाल सकती है, किसी की ज़िंदगी बना सकती है। तो वैसे देखते हैं, मैरिज मटेरियल की तरह देखते हैं और ये जानते हैं कि आप इनके अलावा किसी आ, के पास जाओगे भी नहीं और आपके अलावा इनको कोई संभाल भी नहीं सकता। यहाँ पर हो सकता है कोई मेडिकल फील्ड में हो, पहले जो पायल आया था उसमें भी ऐसा ही था। हो सकता है आपके पार्टनर डेंटिस्ट हो या फिर आप हो, जो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है। और देख लेते हैं फाइव डी में क्या इनके THOUGHTS हैं आपको लेकर। Let's see. Death, और देख लेते हैं क्या है कार्ड्स फाइव डी में लेकर इनके आपके लिए। हाँ, यहाँ पर है थ्री ऑफ वॉन्ड्स, और देख लेते हैं। I think काफ़ी दूर रहते हैं ये आपसे, काफ़ी दूर, और ये इंतज़ार कर रहे हैं कि कब वो मौका मिले जबकि आपसे बात करें, आपसे आकर मिले। बहुत मिस करते हैं आपको, बहुत ही ज़्यादा। एस ऑफ सोर्ड्स, इनको कुछ बातें करनी है आपके साथ में, ठीक है, कुछ क्लियर करना है, क्लैरिफिकेशन देना है। हो सकता है इन्होंने आपको गोस्ट किया हो, ठीक है, ऐसा हो सकता है, लेकिन मजबूरी कुछ रही थी जिसकी वजह से इन्होंने ऐसा किया। मुझे ऐसे लगता है इनको सेल्फ वर्थ इश्यूज़ हैं, इनको ये लगा कि कहीं आप इनको रिजेक्ट ना कर दें, उससे पहले मैं ही छोड़ देता हूँ या छोड़ देती हूँ। लेकिन फिर बाद में इनको रियलाइज़ हुआ कि नहीं, यहाँ तो बात कुछ और ही है। आपको काफ़ी फ्यूचरिस्टिक देखते हैं, यानी कि फ्यूचर में आ, क्या करना है क्या नहीं करना है उसके अकॉर्डिंग आप प्लानिंग करते हैं, सेविंग्स कर, करते होंगे, अर्न करते होंगे, ज़्यादा खर्च नहीं करते होंगे, तो उस तरीके से आपको देखते हैं। आपको इस तरीके से देखते हैं, आपको साफ बात करनी पसंद है, बेकार की घुमा फिरा कर बातें करना बिल्कुल पसंद नहीं है। खुलकर और साफ बात करते हो, लड़ने में काफ़ी तेज़ हो <laughs> लेकिन ज़रूरत पड़ने पर, ऐसा नहीं कि हर किसी के साथ, क्योंकि प्यारे बहुत हो, लेकिन वही है कि अगर बात लड़ने की आ जाए, लेकिन वैसा लड़ना नहीं जैसे किसी को हर्ट कर दो, लेकिन हाँ मतलब तेज़ हो, तेज़ तरार हो, और आपका लड़ना झगड़ना इनको बहुत पसंद होगा। डेथ का यहाँ पर कार्ड है, मैं इसको क्लैरिफाई करना चाहूँगी एक बार कि यहाँ पर ये क्यों है। हालांकि ये कार्ड ये बता रहा है, इंट्यूशन मेरी जो कह रही है वो ये कि ऐसे लोगों को बिल्कुल भी आप अपनी लाइफ में नहीं रखते जो कि आपके लिए ठीक नहीं है। आपको लगता है कि ये मुझे सर्व नहीं कर रहे, कहीं ना कहीं बाधा डाल रहे हैं मेरे काम को पूरा करने में या कुछ भी, आपको अच्छा फील नहीं करवा रहे, तो आप बिल्कुल उनको बाहर निकाल देते हो। ये इनके फाइव डी के थॉट्स हैं। इनको भी लगता है अगर मैंने सही टाइम पर आकर इनको अप्रोच नहीं किया, मतलब आपको अप्रोच नहीं किया, तो पता चला मैं भी निकला, ठीक है ना। क्वीन ऑफ कप्स, बेशक जो लोग आपको सर्व करते हैं उनके लिए आप हमेशा तैयार रहते हो आ, उनकी केयर करने के लिए, और जो लोग नहीं करते उनको बाहर निकाल फेंकते हो। और ये चीज़ मैं कहूँगी कि कहीं ना कहीं ये डरते हैं इस चीज़ से, इसीलिए वेट कर रहे हैं, मौका ढूंढ रहे हैं आपके पास आने का, ठीक है। soulmate कनेक्शन, इनको लगता है कि soulmate कनेक्शन है आप दोनों का। एक्शंस क्या हैं हालांकि ये भी देखना चाहूँगी मैं अभी। ओके, बात नहीं कर रहे आपसे, मैसेजेस अगर आप करते होगे तो ये आपको रिप्लाई नहीं करते होंगे बेशक। <laughs> इनको मिलकर बात करनी है। मैजिशियन, बट मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको। टू ऑफ वॉन्ड्स, मौका ढूंढ रहे हैं ये, ठीक है ना, ये मिलना चाहते हैं आपसे गाइस, मौका ढूंढ रहे हैं, मिलकर आप आपको जीतना चाहते हैं, लेकिन अभी ये बात नहीं कर रहे होंगे। और मुझे यहाँ पर ये भी लग रहा है कि आपके मैसेज का वेट कर रहे हैं। हो सकता है अभी जैसे कि मैंने कहा कि लिब्रा हो सकते हैं यहाँ पर आपके पार्टनर, तो हो सकता है आपने इनको विश किया हो और इन्होंने बस आपको thanks बोल दिया हो, ठीक है, ऐसा हुआ हो। और ये एक्चुअली एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आप अपनी तरफ से इनसे पूछो कि कैसे हो क्या हो, आपने नहीं पूछा। ऐसा भी हो सकता है कि बहुत से लोगों ने विश ही ना किया हो, याद रहा लेकिन नहीं किया। तो ये चाहते हैं आपकी तरफ से कोई मैसेज आए, लेकिन फिर भी मैं आपसे वही कहूँगी कि नहीं, don't do it, उनको आने दो अपनी तरफ से, ठीक है। ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको आपकी तरफ से। एक्चुअली आप जब इनसे बात नहीं करते ना, इनको बेचैनी होने लग जाती है। <laughs> इनका ये है कि भले ही मैं रिप्लाई करूँ ना करूँ, लेकिन आप मुझसे बात करते रहो। आवाज़ इनको बहुत प्यारी लगती है आपकी, तो ये आपको जीतना चाहते हैं। थोड़ा सा डर है इनको, हालांकि ये तो जानते हैं कि आ, ये कनेक्शन ऐसा है कि छूट नहीं सकता, बड़ी मुश्किल से मिले हो आप इनको, लेकिन फिर भी ये डरते हैं। अब थ्री डी में कुछ और है, फाइव डी में कुछ और है, लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं है वैसे तो, प्यार करते हैं आपको बहुत ही ज़्यादा। <laughs> और देखते हैं action, okay okay, hostilities, all right. तो इनको ये लगता है आपको थ्री डी की अगर मैं थॉट्स की बात करूँ तो इनको लगता है कि सोचते आप बहुत हो लेकिन एक्शन नहीं लेते, ठीक है। इनको ये फील होता है कि आप सोचते बहुत ज़्यादा हो, इनको फील हो जाता है, इंट्यूटिव है ये, आपके जो पार्टनर है इंट्यूटिव है, आप भी होगे और ये भी बहुत इंट्यूटिव हैं। तो इनको लगता है कि बहुत सोचते हैं आप, हो सकता है आपको बोलते भी हो कि बहुत सोचते हो आप, ठीक है, लेकिन एक्शन उस तरीके से नहीं लेते। इनको ये लगता है कि काफ़ी कुछ है जो आपके दिल में आप नहीं बताते, जैसे आप इनको प्यार करते हो आप इनको नहीं बोलते, ठीक है, या फिर चीज़ें छिपाते हो, ओपन अप नहीं होते, तो वो इनको लगता है थ्री डी की अगर मैं बात करूं, और अगर फाइव डी की बात करूं तो इनको ये लगता है कि आप बहुत ही तेज़ तर्रार हो और <laughs> अगर कोई भी बात ऐसी हो जो गलत है तो बेशक आप एक्शन लेने से कभी पीछे नहीं रहते। मतलब आप लड़ने के लिए इनको लगता है कि लड़ते बहुत अच्छे से हो। <laughs> लड़ते नहीं, मैं कहूँगी अपनी बात रखनी आती है आपको, आप बात रखते हो। तो ये कुछ एनर्जी है इनकी। अब देख लेते हैं आपके एंसेस्टर्स की तरफ से क्या है आपके लिए मैसेज। यहाँ पर ग्रीन स्टार जिन्होंने देखा था, let's see क्या है यहाँ पर। Exchange energy to create abundance. Okay, तो हो सकता है कि आप एक हीलर हो या टैरोट रीडर हो या कोई भी ऐसा पावर, ऐसे एनर्जी है आपके अंदर जो यूनिवर्स की तरफ से आपको मिली है एज अ गिफ्ट। तो यूनिवर्स ये चाहती है कि भाई आप उसका यूज़ करो, ठीक है। अगर अपने टैलेंट का आप यूज़ नहीं करते हैं, जैसे आपको अगर अबंडेंस चाहिए तो आपको दुनिया को अबंडेंस देनी है, अगर आपको खुद प्यार चाहिए तो आप दुनिया को प्यार दो। तो ये यहाँ पर यूनिवर्स कह रही है। तो अगर आप ऐसा करते हो तो बेशक आपकी विशेष पूरी होंगी, ठीक है। सो, ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें ये channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.